मन में कुछ कर गुजरनी के इच्छा और दिंड संकल्प हो तो रास्ते की हर चुनूतियां आसान हो जाती हैं इस बात को सच साबित कर रही हैं उत्राखन के बागेश्वर जिले की कक्षा सात्वी की छात्रा 14 साल की फैशन मॉडल कामाक्षी चौधरी ने इस छोटी उमर में उन्होंने अपनी मेहनत और लगन से ना सिर्फ खुद के लिए रास्ता तयार किया बलकि फैशन जगत में जाने का सपना देखने वाली अन्य वाले काउं को भी प्रिरित किया है बीते 30 मई को एक प्रसिद्ध निजी चैनल की इंडियास टैलेंट मॉडलिंग प्रत्योगिता में उन्होंने मिस चार्मिंग का खिताब जीत कर जिले का नाम रोशन किया है उनकी उपलब्दी पर अकेडमी ने उन्हें सम्मानित करने का निणे लिया है बताने की राइका कोसानी के शिक्षक सुबोत कुमार चौधरी और अलका चौधरी की बेटी कामाक्षी को पढ़ाई के साथ निरित्ते और अधाकारी में भी महारत हासिल है मौडलिंग उनका पैशन रहा है और फैशन के प्रती उनकी रुची और ललक के चलते परिवार वालों ने भी उनका भरपूर साथ दिया जिसके दम पर वो अब तक कई फैशन और मौडलिंग प्रतेविताओं में भागिदारी कर चुकी है कमाक्षी का कहना है कि आज जो जिस मुकाम पर पहुँच पाई है उसके लिए वो अपनी माता-पिता और नेहा डांस एकडमी का धनेवाद करती है उन्होंने बताया कि माता-पिता का सयोग और डांस एकडमी की संचालिका ने उनके हुनर को तलाशने में काफी मेहनत की मैंने अपना मॉडलिंग का करियर पिछले चार साल से शुरू किया है जिसमें मैंने आज तक बहुत सारे शोवस्पे किये हैं आइके-फड़्यू डेली उत्रेखन डैंसिंग स्टार बादिश्वर बिग फ्रेम्स फिल्म्स नहरादून और जो मेरा सबसे ज्यादा अच्छा जो मेरा टेवी शो हुआ इंडियास टेलेंट फाइट इंडियास टेलेंट फाइट ने मुझे बहुत अच्छी पहचान दी उसमें मैंने अपना मॉडलिंग करा था उसमें मुझे मिस चार्मिंग का सब्टाइटल मिला और उसके एपिसोड पर यूट्यूब पर टेलीकास्ट होने ही वाले हैं इन सब के लिए मैं अपने पेरेंट्स को धन्यवाद करना चाहती हूँ क्योंकि वह मुझे मेरे हर लाइन पर सब्सक्राइब करते हैं मेरी डांस टीचर नेहा मैं और मेरा स्कूल स्टाफ वही कामाक्षी के हुनर को देखते हुए मायनगरी मुंबई से भी उनके पास ओफर आने लगे हैं शो के प्रसारण के बाद उन्हें एक वैब सीरिज और विग्यापन फिल्म का ओफर मिला है आला कि उन्होंने अभी इसके लिए हमी नहीं भरी है पंजाब केसरी टीवी के लिए बागेश्वर से जगदी शुपाध्याई की रिपोर्ट